अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my academy. आज की वीडियो में हम लिस्ट के एलिमेंट को एक्सेस करेंगे यूजिंग फॉर लूप। तो हम लिस्ट के एलिमेंट को यूजिंग फॉर लूप इस वजह से एक्सेस कर रहे हैं क्योंकि अगर हमारे पास लिस्ट के जितने भी एलिमेंट हो हम फॉर लूप टाइप करके उसे इजीली एक्सेस कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें सिर्फ 2 to 3 lines का कोड टाइप करना पड़ेगा। तो आइए सबसे पहले एक लिस्ट ले लेते हैं। हम लिस्ट को नेम देते हैं डेटा। उसके बाद हम वैल्यू स्टोर करवाते हैं, इसमें 10 और 25 और 4.5 और एक स्ट्रिंग ले लेते हैं my academy और एक और वैल्यू ले लेते हैं हम यहाँ पर 60। तो ये है हमारी लिस्ट डेटा के नाम से। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फॉर लूप टाइप करेंगे। फॉर I, आई हमारे पास कोई भी वेरिएबल हो सकता है, इन जो हमारे पास लिस्ट का नेम है वो टाइप करेंगे। हमारे पास यहाँ पर है डेटा, तो हमने टाइप किया है डेटा। उसके बाद हमें यहाँ पर प्रिंट करवाना है आई को। ये अभी मैं आपको रन करने के बाद समझाता हूँ कि किस तरीके से वर्क कर रहा है। इसे सेव करके रन करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके पास यहाँ पर लिस्ट का हर एलिमेंट प्रिंट हो रहा है। तो आइए समझते हैं कि किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर लिस्ट है डेटा के नेम से। उसके बाद हमने यहाँ पर टाइप किया है फॉर I in data. तो ये बेसिकली इस फॉर लूप का मकसद क्या है, सबसे पहले वो बात कर लेते हैं। इस फॉर लूप का मकसद ये है कि आप डेटा लिस्ट के अंदर से एक एक एलिमेंट को लें और आई के अंदर स्टोर करें। तो इसके बाद हमने यहाँ पर प्रिंट करवाया है आई। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किस तरीके से एलिमेंट को लेगा और आई के अंदर स्टोर करेगा। तो सबसे पहले ये फॉर लूप चलेगा फर्स्ट टाइम। तो ये क्या करेगा कि इंडेक्स नंबर 0 की वैल्यू लेकर आई में स्टोर करेगा और उसके बाद हमने यहाँ पर फॉर लूप की बॉडी के अंदर आई को प्रिंट करवाया है। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पर प्रिंट हो रहा है 10। इसी तरीके से लूप जब सेकंड टाइम चलेगा तो ये क्या करेगा कि सेकंड एलिमेंट जो कि हमारे पास है इंडेक्स नंबर 1 में, उसकी वैल्यू लेगा और आई में स्टोर करेगा। तो उसके बाद हमने यहाँ पर प्रिंट करवाया है आई को। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास प्रिंट हो रहा है सेकंड एलिमेंट जो कि है 25। उसी तरीके से ये चलेगा थर्ड टाइम लूप। तो जब थर्ड टाइम चलेगा तो ये थर्ड एलिमेंट को लेगा और आई के अंदर स्टोर करेगा। उसके बाद हमने यहाँ पर प्रिंट करवाया है तो आप देख सकते हैं आउटपुट में थर्ड एलिमेंट हमारे पास यहाँ पर प्रिंट हो रहा है। इसी तरीके से फोर्थ टाइम चलेगा तो हमारे पास प्रिंट करवाएगा my academy जो कि हमारे पास एक एलिमेंट है स्ट्रिंग का। इसी तरीके से फिफ्थ टाइम चलेगा तो ये लेगा 60 को और स्टोर करवाएगा आई में और सिंपली प्रिंट कर देगा।
इसी तरीके से जब ये चलेगा 6 टाइम तो ये देखेगा कि कोई एलिमेंट बाकी रहा है, तो यहाँ पर कोई एलिमेंट बाकी नहीं है, तो ये लूप यहाँ पर टर्मिनेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ये वर्क करता है। इसी तरीके से अगर यहाँ पर हमारे पास 50 टू 60 एलिमेंट होंगे तो ये इसी तरीके से उन्हें लेगा और प्रिंट करवाएगा। तो आप देख सकते हैं कि फॉर लूप ने हमारा काम कितना आसान कर दिया है। हमने पिछली वीडियो में एक एक एलिमेंट को प्रिंट करवाया था, तो आप देख सकते थे कि हमारे पास 5 टू 6 लाइंस का कोड हो गया था, लेकिन यहाँ पर हमने 2 लाइंस के कोड के अंदर तमाम एलिमेंट को प्रिंट करवा दिया। इसी तरीके से हम फॉर लूप में रेंज को यूज करके भी हम एलिमेंट को प्रिंट करवा सकते हैं लिस्ट के। उसके लिए हमें सबसे पहले इसके लेंथ मालूम होना चाहिए। उसके लिए हम फंक्शन यूज करेंगे लेंथ का। तो हमने टाइप किया है len, तो हमें लेंथ मालूम करनी है लिस्ट की। तो हमारे पास यहाँ पर लिस्ट का नेम है डेटा, तो हमने सिंपली टाइप किया है डेटा। तो इससे क्या होगा कि हमारे पास लेंथ आ जाएगी लिस्ट की। तो उसके लिए हमें इस लेंथ को एक वेरिएबल में स्टोर करवा लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा काम आसान हो जाएगा। इसके लिए हम इसको स्टोर करवाते हैं n variable के अंदर। उसके बाद यहाँ पर हम इसे रेंज देते हैं for I in range. हमने यहाँ पर इसे रेंज दी है कि आप n तक चलें। ये मैं अभी आपको रन करके समझाऊंगा कि किस तरीके से हम वर्क कर रहा है। उसके बाद हमें यहाँ पर डेटा नाम की लिस्ट को और उसके एलिमेंट को प्रिंट करवाना है। उसके लिए हम सिंपली टाइप करेंगे डेटा, और हमें मालूम है कि उसके जो एलिमेंट है वो आई में स्टोर हो रहे हैं, इसी वजह से हमने स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आई टाइप किया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर रेंज की स्पेलिंग को ठीक कर लेते हैं, फिर इसे सेव करके रन करते हैं। तो आप देखेंगे कि आपके पास यहाँ पर लिस्ट के एलिमेंट प्रिंट हो रहे हैं। तो आइए समझ लेते हैं कि किस तरीके से हमारे पास एलिमेंट प्रिंट हो रहे हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक लिस्ट ली है डेटा के नेम से। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमने कहा है कि आप लिस्ट की लेंथ मालूम करें। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पर 5 एलिमेंट है लिस्ट में, तो हमारे पास इसकी लेंथ है 5। तो हमने इसके बाद कहा है कि आप लेंथ जो भी आए उसे n में स्टोर कर दें। तो हमारे पास यहाँ पर n में स्टोर होगा 5। क्यों? क्योंकि हमारे पास इसकी लेंथ है 5। उसके बाद हमने यहाँ पर फॉर लूप चलाया है, हमने इसे रेंज दी है कि आप n तक चले। तो ये फॉर लूप क्या करेगा कि 0 से स्टार्ट होगा और 5 तक चलेगा, तो इसके अंदर 5 इंक्लूड नहीं होगा, तो फिर भी ये हमारे पास 5 टाइम चलेगा। तो उसके बाद हमने कहा है कि आप एक एक एलिमेंट ले आई में स्टोर करें। तो ये लूप जब फर्स्ट टाइम चलेगा तो फर्स्ट एलिमेंट लेगा लिस्ट का जो कि है 10, उसे आई में स्टोर करेगा। उसके बाद हमने यहाँ पर इसकी बॉडी के अंदर इसे प्रिंट करवाया है। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पर आउटपुट में प्रिंट हो रहा है फर्स्ट एलिमेंट लिस्ट का। इसी तरीके से ये लूप चलेगा सेकंड टाइम, तो हमारे पास प्रिंट होगा 25। थर्ड टाइम चलेगा ये लूप तो हमारे पास प्रिंट होगा 4.5, और फोर्थ टाइम चलेगा ये लूप तो हमारे पास प्रिंट होगा my academy.
और जब फिफ्थ टाइम चलेगा ये लूप तो हमारे पास प्रिंट होगा 60। तो जब ये लूप 6 टाइम चलेगा तो हमारे पास ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि हमने इसे लेंथ दी है कि आप 5 तक चलें। तो इस तरीके से हमारा ये लूप टर्मिनेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो समझ आई होगी और पसंद आई होगी। अगर जो भी आपका क्वेश्चन है इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video friends, bye bye.